तो क्या हाल है बी भाई सुनने और देखने वाली पब्लिक। तो देखो भाई Rcr भाई का आया था पांच दिन पहले एक ट्रैक Sath Tere, और इस ट्रैक पे ना मैंने देखो सही बताऊं मैंने Reaction बनाया था, बट कभी नेट कभी कुछ बहुत सी चीजें हुई और फिर वो Reaction की ऐसी की तैसी होगी। मगर ट्रैक काफी अच्छा है, मैंने सुना भाई, उस Reaction में मैंने सुना है, मतलब चीजें काफी अच्छी है। बट आज मैं इस पे रिएक्ट करना चाहता हूं क्योंकि ट्रैक काफी अच्छा मुझे लगा। तो भाई सुनते हैं और आप लोग भी सुनो। और भाई सही मैंने काफी ही अच्छा है। और इससे पहले आया है हिप हॉप का don one point one million great success. So चालू हो गया भाई का। मैंने यार हेडफोन पहले से लगा रखे थे, ऐड आ गया।
जहां उनकी नजर हो आप वही नजर आओ विद गूगल एड्स।
ओहो
ये आपका एड इंटरेस्टेड खरीदारों को दिखाए ताकि बिजनेस की गाड़ी।
अब करें चालू। To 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 featuring Rupali Singh, Suhana Khan, Jayanti Thakkar and Abhishek Saini. पूरी शूटिंग भाई काफी अच्छी तरीके से, मतलब एक लग वही है, एक सामने से नोटी नोटिफिकेशन बोले क्या बोले, मतलब एक लोगों को अवेयर करने का तरीका, मतलब भाई ने इसमें ये किया है शुरू में जो वीडियो जो शूट करी है। और मैंने जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, पहले मैंने सुना है ट्रैक बट Reaction नहीं बन पाया इत्तेफाक से। यही तो होता है, यही तो होता है।
मैं जानता हूँ तेरे
This is Rcr भाई। देखो ये चीज है, ये है भाई का जोन। स्टार्टिंग में ही पता चल गया जो हिप हॉप का डॉन था ना भाई, ट्रैक काफी अच्छा था, चीजें काफी अच्छी थी, बट ऐसा लग रहा था कि उसमें Rcr भाई प्रेशराइज होके गा रहा है, मतलब आ, समझो थोड़ी चीज समझो, ऐसा लग रहा था। बट भाई का जोन देखो ये सुनो, थोड़ी सी फिर से शुरू करते हैं।
दिल की,
यहाँ आती है भाई वाइब भाई की आवाज में।
मैं जानता हूँ तेरे दिल की दबी ख्वाहिशें, मैंने होती देखी खारिज तेरी फरमाइशें।
आ,
दिल में दर्दों का घर लेकर चलती रही, छाँव दे के तूने अपनी खुद जलती रही। क्या हुआ दर्दों संग हो गए हैं आज फेरे, क्यों अकेली खुद को समझे मैं हूँ ना साथ तेरे, मैं हूँ ना साथ तेरे, मैं हूँ ना साथ तेरे।
मैं हूं ना साथ तेरे, मैं हूं ना साथ तेरे, साथ
क्यों अकेली खुद को समझे मैं हूँ ना साथ तेरे।
मैं हूं ना साथ।
तुझे दिखे उसका क्लीवेज, तुझे दिखे उसका दिल ना, तूने जख्म देना सीखा बस, नहीं सीखा उसे सेना।
हे हाँ ए
तुम्हें दिखे उसकी एरोगेंस, तुम्हें दिखे उसका दर्द नहीं।
हाँ
तू सोना चाहे उसके साथ पर उसका हमदर्द नहीं।
हाँ, मैं बोला नहीं भाई वही चीज है। देखो जो रिलेशन चलता है ना लड़का लड़की के वो साथ में चलता है आपस में, तो उस चीज को भाई ने मतलब बोला है कि तुझे दिखे उसका दर्द बट बट तू हम उसका हमदर्द नहीं। मतलब चीजें होती हैं भाई इस देश में, इस दुनिया में बहुत गलत चीजें होती हैं, बट वही चीज भाई ने इस ट्रैक में एक्सप्लेन की है। Sath Tere I R C R कमाल। सुनो
वो रोती है तन्हा रातों में, कोई ना उसके पास है।
ए
जो सबको रखती खुश यहाँ पर कोई ना उसका खास है। हर बात पे सीखा जिसने करना सैक्रिफाइस, ढाई सौ की चप्पल में खुश ना मांगा एडिडास है।
हाँ ओहो
पापा की परियों की परियों से ऊंची कहानी है, पूरी करके छोड़ी जो भी बात इन्होंने ठानी है। मैरी कॉम, कल्पना चावला, मदर टेरेसा, जो लड़ गई हजारों से वो झांसी वाली रानी है।
ए ये चीज भाई खतरनाक बोली। मतलब मैरी कॉम, कल्पना चावला और मदर टेरेसा, और जो लड़ गई हजारों से वो झांसी वाली रानी है। ये चीज ना भाई Rcr भाई ने इसमें काफी ही खतरनाक एक मतलब एक रूह का कांप देने वाली ऐसी लाइन बोली है ना भाई ने, बहुत ही अलग टाइप की। देखो
पूरी करके छोड़ी जो भी बात इन्होंने ठानी है। मैरी कॉम, कल्पना चावला, मदर टेरेसा, जो लड़ गई हजारों से वो झांसी वाली रानी है।
हे हाँ वो झांसी वाली रानी है भाई।
तुम बोलने में माहिर हो, वो ना जाने क्या क्या झेली है।
हे
वो बाहर से तो खुश पर अभी अंदर से अकेली है।
हाँ अंदर से अकेली है। ये है भाई जोन Rcr का, यही जोन है, बिल्कुल यही जोन है Rcr का, मतलब खतरनाक वाला भाई। यही जोन हमें Rcr भाई आपका पसंद है। और चीजें आप लाओ तो लेके आओ, बट ये जोन जो है ना भाई, ये चीज काफी ज्यादा अच्छी लगती है लोगों को, आपके फैंस को। तो ये चीज आपने दी, ये चीज बहुत बढ़िया है। Thank you so much इस ट्रैक के लिए। मतलब कि भाई काफी अच्छी अच्छी आपने इसमें लाइनें लिखी हैं जो सही में इस लोग दुनिया को चीजें समझ आएंगी। अगर आपका ट्रैक देखेंगे लोग तो आप चीजें समझ आएंगी क्या गलत है क्या सही है।
दिल में दर्दों का घर लेकर चलती रही, छाँव देके तूने अपनी खुद जलती रही।
ये ये वाइब चाहिए। चलती रही चलती रही, क्या हुआ
क्या हुआ दर्दों संग हो गए हैं आज फेरे, क्यों अकेली खुद को समझे, मैं हूँ ना साथ तेरे।
मैं हूं ना साथ तेरे।
मैं हूँ ना साथ तेरे, मैं हूँ ना साथ तेरे, क्यों अकेली खुद को समझे, मैं हूँ ना साथ तेरे।
मैं हूं ना साथ तेरे, खुद को समझे मैं हूं ना साथ तेरे।
कोई खेले तेरे दिल से,
ओए
किसी को ये हक नहीं, जो करे तेरी इज्जत ना, कभी देना उन्हें फक नहीं।
सही, हाँ या
गलती तेरे बंदे की और सीखा तुमने सहना, चुप नहीं रहते हर बार बस इतना तुमसे कहना।
ए कहना,
किसी से भी प्यार कर तेरी मर्जी है, पर जो सेक्स के लिए लव you बोले उनसे दूर रहना।
ए ये चीज खतरनाक बिल्कुल, मतलब कि इस वर्ड को बोलने के लिए बहुत पावर चाहिए जो भाई ने इस ट्रैक में बोली है। काफी बढ़िया, लड़कियों के साथ फीचरिंग है और ये वर्ड बोला जाए और काफी ज्यादा मतलब करेज चाहिए इस चीज को लिए, जो कि भाई ने ऑब्वियसली इसमें निभा दिया, वो चीज वो चीज भाई ने इसमें करी है। So hats off you R C R.
से की तानों की अब और ना जलना है, चमक तेरी सूरज सी तेरा सूरज ना ढलना है। जन्म देने वाली कम हो ही नहीं सकती, आंसू पोंछ आगे बढ़ मीलों तुझे चलना है।
Hi hi,
तेरे कांटों के रास्ते पे तेरे साथ चाहूं घूमना, मुझे होंठ तेरे चूमने नहीं, चाहूं दर्द तेरा चूमना।
हाँ ए, बहुत सही।
दिल में दर्दों का घर लेकर चलती रही, छाँव देके तूने अपनी खुद जलती रही।
क्या हुआ,
क्या हुआ दर्दों संग हो गए हैं आज फेरे, क्यों अकेली खुद को समझे, मैं हूँ ना साथ तेरे, मैं हूँ ना साथ तेरे, मैं हूँ ना साथ तेरे, क्यों अकेली खुद को समझे, मैं हूँ ना साथ तेरे।
मैं हूं ना साथ तेरे, मैं हूं ना साथ तेरे, मैं हूं ना साथ तेरे, खुद को समझे मैं हूं ना साथ तेरे।
बहुत घोट लिया खुद का गला, अब जीना होगा।
भाई साहब, हाँ
हौसलों के धागों से जख्मों को सीना होगा।
हम्म
मर जाना मगर हार न मानना, जिंदगी जहर है तो जहर भी पीना होगा, जहर भी पीना होगा।
पीना पीना होगा, बिल्कुल राइट, बहुत सही। ये लास्ट की लाइन किसने बोली है? पायल शर्मा नाम था शायद, देखते हैं। नहीं, लवली शर्मा, नाइस लाइन, मतलब चीज काफी बढ़िया। Rcr भी भाई शायर है, ये लवली शर्मा काफी बढ़िया लाइन है। करेज के साथ जीना होगा, हौसले के मतलब हिम्मत के साथ जीना होगा इस काली दुनिया में। यह काफी सही ट्रैक, काफी अच्छा है। मतलब एक सामने से पब्लिक को यार क्या बोलते हैं, मैं भूल रहा हूँ उस चीज को यार, मतलब एक सामने से लोगों को इंस्पायर करना, इंस्पायर करना मतलब चीजों के थ्रू इंस्पायर करना, सही गलत चीज बताना, जो कि भाई ने इस ट्रैक में सब कुछ चीज बता रखी है, क्या है क्या नहीं है। सही में काफी ही अच्छा और शानदार ट्रैक है। और जो लास्ट में जो शायरी जो बोली है ना, जो लड़की ने, क्या नाम था यार, मैं फिर शर्मा कौन थी, लवली शर्मा, काफी ही अच्छी लाइन बोली। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, रिएक्शन अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना तो नहीं भूलें भाई, ये तो फर्स्ट प्रायोरिटी है, चैनल तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नए रिएक्शन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। देखते रहो Rcr का Sath Tere, काफी अच्छा भाई ट्रैक है सही में।